Hello friend, welcome to my channel Mastaan auto tech. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं फ्यूल रेल की और FUEL RAIL PRESSURE SENSOR की। ये है डीजल इंजन की फ्यूल रेल और इसमें लगा हुआ है rail pressure sensor. Rail pressure sensor rail में डीजल के प्रेशर, फ्यूल के प्रेशर का सिग्नल ईसीएम को देता है। रेल में डीजल का, फ्यूल का जो भी प्रेशर होता है उसका सिग्नल ईसीएम को जाता है और उस सिग्नल से ईसीएम इंजेक्टर की फायरिंग को मेंटेन करता है। बहुत डीजल गाड़ियों में बहुत ज़्यादा फॉल्ट आते हैं रेल प्रेशर सेंसर को लेकर। इसके ख़राब होने से गाड़ी में बहुत लंबी क्रैंकिंग होती है, बहुत लंबा सेल्फ लेकर गाड़ी स्टार्ट होती है और ये और कभी-कभी स्टार्ट भी होना बंद हो जाती है। बहुत फॉल्ट आते हैं इस रेल प्रेशर सेंसर से रिलेटेड। रेल प्रेशर सेंसर में थ्री वायर होती हैं, थ्री पिन का सेंसर होता है ये, और इस पर नंबर लिखे हुए हैं वन टू थ्री। अगर बात करें इसकी वायरिंग की तो इसकी एक वायर में आते हैं फाइव वोल्ट, एक वायर में आते हैं ग्राउंड और एक वायर होती है सिग्नल। तो अगर रेल प्रेशर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आती है या आप गाड़ी को डायग्नोज करते हैं स्कैनर से और स्कैनर में कोड आता है P zero one nine three, तो ये rail pressure sensor circuit high का कोड होता है। इसके लिए हमें सबसे पहले वायरिंग को चेक करना होता है और वायरिंग अगर ओके है तो हमें सेंसर को चेक करना होता है। तो वायरिंग चेक करने का तरीका है, एक वायर में पाँच वोल्ट मल्टीमीटर से चेक करिए आप, बारह वोल्ट डीसी पर सेट करके, एक वायर में ग्राउंड और एक वायर में सिग्नल वायर, उसकी सेंसर से ईसीएम तक कॉन्टिन्यूटी को चेक करिए। और सेंसर को चेक करने के लिए मल्टीमीटर को सेट कर लीजिए 200 के पर और सेंसर की दो नंबर और तीन नंबर पिन को मल्टीमीटर की प्रोब लगाकर चेक करिए। एक नंबर पिन को छोड़ दीजिए, दो नंबर पिन पर मल्टीमीटर की ब्लैक प्रोब लगाइए और तीन नंबर पिन पर मल्टीमीटर की रेड प्रोब लगाइए और मल्टीमीटर को सेट कर लीजिए 200 के पर। मल्टीमीटर में FUEL RAIL PRESSURE SENSOR अगर ओके होगा तो मल्टीमीटर में वैल्यू आनी चाहिए 75 से 100 तक। तो इसकी वैल्यू चेक करते हैं हम।
तो देखिए दोस्तों, मल्टीमीटर में रीडिंग आ रही है 95.8। इसका मतलब हमारा FUEL RAIL PRESSURE SENSOR बिल्कुल ओके है। अगर ये वीक होता तो इसकी वैल्यू 50 से 75 तक आती, और अगर ये ख़राब होता तो इसकी वैल्यू 50 से नीचे आती। 50 से 75 वैल्यू तक गाड़ी लंबे सेल्फ लेकर स्टार्ट होती है, और अगर 50 से कम वैल्यू होती तो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होती, और बिल्कुल सही करेक्ट वैल्यू होती है 75 से 100 तक। तो हमारा RAIL PRESSURE SENSOR बिल्कुल ओके है। इसकी रीडिंग आ रही है 95.8। और इसको चेक करने का ये बहुत ही आसान तरीका है। मल्टीमीटर को 200 के पर सेट करिए, ब्लैक प्रोब को सेंसर की 2 नंबर पिन पर लगाइए और रेड प्रोब को 3 नंबर पिन पर लगाइए, और इस तरीके से आप वैल्यू को चेक कर सकते हैं। सेंसर में कोड आता है, सेंसर के ख़राब होने पर ज़्यादातर गाड़ियों में कोड आता है P0193। तो इस तरीके से आप इस कोड को डायग्नोज और चेक कर सकते हैं। ये थी दोस्तों एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में। Thanks for watching.